Hello everyone, welcome to competition career point. आज हम लोग हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं। अब ये भाग दो है, इस भाग में हम लोग इक्यावन नंबर से एक सौ नंबर तक प्रश्नों का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। शुरुआत करते हैं। प्रीवियस सेशन में एक प्रश्न का सॉल्यूशन बाय मिस्टेक गलत हो गया था, तो आज मैं उसे करेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पर देखिएगा बाईस नंबर का, पृथ्वीराज रासो ग्रंथ के रचनाकार का क्या नाम है? ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। यहाँ पर चंद बरदाई जी हो जाएंगे। अब चलते हैं हम लोग इक्यावन नंबर से लेके सौ नंबर प्रश्नों का सॉल्यूशन देखते हैं। इक्यावन नंबर, शुद्ध अद्वैतवाद का प्रतिपादन किसने किया? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन स हो जाएगा, वल्लभाचार्य जी। बावन नंबर, छित स्वामी किस स्थान के एक सुसंपन्न पंडा थे? तो ये हो जाएंगे ऑप्शन ए मथुरा के हो जाएंगे। तिरपन नंबर, कृष्णदास निम्नलिखित में से किस प्रांत के थे? तो ये हो जाएंगे ऑप्शन स माने गुजरात के थे। चौवन नंबर है, मीराबाई को राजपुताने के मरुस्थल की मंदाकिनी किसने कहा है? तो ये है सुमित्रानंद पंत जी ने कहा है। पचपन नंबर, किस युग में संवाद सुखाई कला के स्थान पर स्वामीन सुखाई कला की प्रतिष्ठा हुई है? तो ये हो जाएगा रीति युग, ऑप्शन बस सही हो जाएगा। छप्पन नंबर, किस काल के कवियों का मूल उद्देश्य अपने आश्रयदाताओं को संतुष्ट करने करना था? तो ये हो जाएगा ऑप्शन स श्रृंगार काल। संतावन नंबर, कवित्व सवैया और दोहा जैसे छंदों का अधिक से अधिक प्रयोग किस काल में किया गया था? तो ये था ऑप्शन स माने कि रीति काल में। अंठावन नंबर, किस इतिहासकार ने रीति काल को असंस्कृत काल नाम दिया गया है, नाम दिए हैं? तो ये हो जाएंगे ऑप्शन ब मिश्र बंधु। उनसठ नंबर, किस काल की कविता में नारी केवल पुरुष के रतिभाव का आलंबन ही बनकर रह गई है? तो ऑप्शन स हो जाएगा श्रृंगार काल। साठ नंबर है, किस काल में कवियों के दोहरे व्यक्तित्व ने कवि कर्म और आचार्यत्व दोनों को एक साथ लेकर चलने की प्रेरणा दी है? तो ये हो जाएगा श्रृंगार काल हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इकसठ नंबर, किस काल के साहित्य में नारी और पुरुष के यौन संबंधों की विशिष्ट विवेचना दी गई है? तो ये हो जाएगा श्रृंगार काल, ऑप्शन सही हो जाएगा।
बासठ नंबर, हिंदी साहित्य इतिहास में किस युग और किस मुसलमान शासक के युग में समाज और देश में शांति और समृद्धि थी? तो ये जो हो जाएगा ऑप्शन स शाहजहां के युग में। तिरसठ नंबर, किस मुगल शासक ने भारतवर्ष में हिंदुओं के साथ अत्यंत बर्बर व्यवहार किया था? ऑप्शन ब औरंगजेब। देखिए चौंसठ नंबर का आपका जो यहाँ देखिए बहुत बड़ा है, ऐसा लगता है कि रीति कवि, कविता के रचयिता जीवन और बसंत के कवि हैं। तो ये जो उस जो कथन है किस आलोचक का है? तो यहाँ से हो जाएगा भगीरथ मिश्र जी का हो जाएगा, ऑप्शन ब सही हो जाएगा। पैंसठ नंबर, इनमें से रस संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? तो ये आचार्य भरत मुनि जी, ऑप्शन दस सही हो जाएगा। छियासठ नंबर, ध्वनि संप्रदाय के प्रति प्रतिष्ठापक थे, तो ये हो जाएंगे आचार्य आनंदवर्धन जी, ऑप्शन स सही हो जाएंगे। सिक्सटी सेवन, काव्य प्रकाश ग्रंथ के रचनाकार का नाम बताइए, तो ये हो जाएगा मम्मट हो जाएंगे। अड़सठ नंबर, औचित्य संप्रदाय के संपादक संस्थापक निम्नलिखित में से कौन थे? तो हो गए क्षेमेंद्र हो जाएंगे, ऑप्शन स सही हो जाएगा। उनसठ नंबर, रसिक प्रिया की रचना इनमें से किससे किसने की है? तो ये हो जाएगा रसिक प्रिया का केशवदास ने रचना किए हैं। सत्तर नंबर, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इनमें से रीतिकाल का प्रवर्तक किसे माना है? तो हो जाएगा प्रवर्तक किसे माना है? चिंतामणि को। इकहत्तर नंबर, इनमें से किस कार्य में केशवदास की, की को अधिक सफलता नहीं मिली है? रस योजना आंसर हो जाएगा। बहत्तर नंबर, केशवदास निम्नलिखित में से किस परंपरा में आते हैं? तो हो जाएगा अलंकारवादी, अलंकारवादी। तिहत्तर नंबर, इनमें से किसमें केशवदास की असफलता मिलती है? प्रकृति वर्णन में। चौहत्तर नंबर, केशवदास केशवदास मुख्य रूप से थे, क्या थे? चमत्कारीवादी। पचहत्तर नंबर, ललित ललाम के रचनाकार हैं, ये इसके जो हैं मतीराम द्वारा रचित है। छिहत्तर नंबर, पद्माकर भट्ट का जन्म संवत है, कब? 1810 ईस्वी। बिहारी लाल माने जाते हैं, क्या माने जाते हैं? रीतिसिद्ध के कवि।
अठहत्तर नंबर, तो पर बारो उर्वशी सुनी राधिके सुजान, ये जो कथन है किसका है? ये जो है बिहारी लाल के हैं कथन। उनासी नंबर, रस के लिप लिली के रचनाकार हैं, क्या हो जाएंगे, किसके हैं बताइए? घनानंद के द्वारा रचित किया गया है। अस्सी नंबर, प्रेम की पीर को जो मार्मिक स्थिति इनके काव्य में वर्णित है वह अन्यत्र दुर्लभ है, यह उक्ति किसके संदर्भ में है? तो यह जो उक्ति है घनानंद के संदर्भ में है। इक्यासी नंबर, सुजान शब्द का बार बार प्रयोग किसकी रचनाओं में मिलता है? तो घनानंद हो जाएगा आंसर। बिरासी नंबर, किस भक्त कवि ने आवश्यकता अनुसार सगुण और निर्गुण दोनों रूपों को स्वीकार किया है? तो तुलसीदास। तिरासी नंबर, किसने भक्ति को जीवन का परम लक्ष्य स्वीकार किया है? तो राम भक्तों ने। चौरासी नंबर, मुगल साम्राज्य के ऐश्वर्य एवं वैभव ने किस भावना में वृद्धि कर दी थी? तो हो जाएगा ये विलास विलासिता की भावना। पचासी नंबर, रस संप्रदाय के प्रवर्तक इनमें से कौन थे? तो आचार्य शंकुक। छियासी नंबर, भिखारी दास इनमें से किस प्रकार के काव्यकार माने जाते हैं? तो क्या हो जाएंगे? रीतिबद्ध हो जाएंगे। सतासी, जयपुर के नरेश महाराज जयसिंह के संबंध में निम्नलिखित में पंक्तियां किस कवि की है? श्वास सुकृत न श्रम वृक्षा देख विहंग विचारे, तो ये जो है बिहारी लाल के, ऑप्शन दस सही हो जाएगा। अट्ठासी नंबर, फागुन की भीड़ अभिरन में गही गोविंद ले गई भीतर गोरी, यह किसकी उक्ति है? यह है पद्माकर का। नवासी नंबर, हठ योगियों और सूफी फकीरों के संसर्ग में इसे इनमें से कौन से निर्गुण उपासना में प्रवृत्त हुए? तो ये हो जाएगा कबीर, आंसर हो जाएगा। नब्बे, मुसलमान कबीर को इनमें से किसका शिष्य मानते हैं? तो हो जाएगा शेख तकी का। डिंगल और मारवाड़ी में उतना ही अंतर है जितना निम्नलिखित में से किसमें है? साहित्यिक हिंदी और बोलचाल की हिंदी में।
बानवे नंबर, वीर गाथा की किस रचना में उनहत्तर समय या सर्ग अध्याय हैं? समय या सर्ग या अध्याय हैं, ये होगा पृथ्वीराज रासो का। तिरानवे नंबर, मनोवैज्ञानिक तथ्य के अनुसार हार की मनोवृत्ति में दो बातें संभव है, या दो या तो अपनी आध्यात्मिक श्रेष्ठता दिखाना या भोग विलास में पड़कर हार को भूल जाना। भक्ति काल के लोगों में प्रथम प्रकार की प्रवृत्ति पाई जाती है। ये पंक्तियां किस कथन से संबंध है? तो बाबू गुलाब राय हो जाएगा आंसर। चौरानवे नंबर, पद्मावत की निजी विशेषता इनमें से कौन सी है? तो हो जाएगा विप्र विप्रलंब श्रृंगार की अद्वितीय वर्णन। पंचानवे नंबर, पद्मावत इनमें से किस भाषा में रचित है? तो क्या हो जाएगा? अवधि हो जाएगा, ठेठ अवधि। छियानवे नंबर, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने संत काव्यों के रहस्यवाद को इनमें से किस प्रकार का माना है? तो यह हो जाएगा साधात्मक। संतानवे नंबर, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सूफी कवियों के रहस्यवाद को इनमें से किस प्रकार माना है? तो भावनात्मक। अंठानवे नंबर, कृष्ण काव्य का सही उद्भव स्रोत इनमें से कौन सा है? तो हो जाएगा श्रीमद् भागवत। निन्यानवे नंबर है, बुद्धदेव के बाद भारत के सबसे बड़े लोकनायक तुलसीदास हुए, यह कथन किसका है? तो डॉक्टर ग्रियर्सन का है। हंड्रेड नंबर, आज का अंतिम प्रश्न जो है, निम्नलिखित में से कौन अपने समय के सबसे प्रसिद्ध जैन आचार्य थे? क्या हो जाएगा? हेमचंद। देखिए ये सारे बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, मैं 220 से मैंने कि 220 मेरे पास उपलब्ध हैं, तो मैं सारे आप लोग को उपलब्ध करा दूंगा और आज जैसे आज इसका वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा तो आपको पीडीएफ कल शाम तक या दोपहर तक आपको कल प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ओके, तो आप वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके बाद हम लोग इक्यावन नंबर से इक्यावन नंबर से 150 तक का देखेंगे, 150 से फिर उधर से हम लोग देखेंगे 220 तक एक साथ देख लेंगे। तो ये सारे सेशन खत्म हो जाएंगे तो आपको पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे, या आपको सौ सौ करके पीडीएफ मिल जाएंगे, तो आप वहाँ से आराम से पढ़ सकते हो। इसे जरूर एग्जाम में एग्जाम जाने से पहले जरूर से पढ़ें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Thank you so much for watching my video.